Hello friends, welcome back to my channel. मैं वंदना।
आज मैं आपके साथ Home Quarantine पर एक ब्लॉग शेयर कर रही हूँ। कोरोना काल में हिमाचल प्रदेश में दूसरे राज्यों से आने पर 14 दिनों के लिए Home Quarantine होना पड़ता है। इस दौरान आपको घर के बाकी सदस्यों से जो पहले से ही हिमाचल में हैं से अलग रहना होता है। साथ ही आप अपने घर से 50 मीटर दूर नहीं जा सकते। इसे हिमाचल सरकार की एक ऐप कोरोना मुक्त हिमाचल के द्वारा जीपीएस के माध्यम से ट्रैक किया जा रहा है। इन नियमों की पालना और घर के बुज़ुर्गों से अलग रहने के लिए हमने अलग से घर में एक मेक शिफ्ट किचन व उसके साथ एक बेडरूम का प्रबंध किया है। देखिए, ये हमारी मेक शिफ्ट किचन है। इस तरह से हमने दो चारपाई एक रूम में लगाई है, आप देख सकते हैं इस तरह से। और कुछ हमने बर्तन किचन के यहाँ रखे हैं, ये टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है। हम चौदह दिन के बाद बाकी घर के सदस्यों के साथ रहने के लिए चले जाएंगे। इस तरह से ये किचन है, ये थोड़े से बर्तन हैं। देखिए किस तरह से, ज़्यादा मुश्किल नहीं है और ये सही भी है। देखिए, इसमें मैंने दूध गर्म किया है बच्चों के लिए और ये इसमें हमने खाना बनाया है। ये देखिए, मैंने हिमाचल का फेमस खैरू बनाया है। मानसून स्टार्ट हो गई है, बाहर बहुत बारिश हो रही है। मैं आपको अभी दिखाती हूँ, बाहर बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है। इस तरफ हमारा जो है वो दूसरा रूम है। हिमाचल में मौसम एकदम ठंडा है। देखिए, हमारे बैग्स भी ऐसे पड़े हैं। और ये दूसरा बेडरूम है। यहाँ पर फैन से काम चल जाता है। हिमाचल में मौसम ठंडा है, बिल्कुल भी गर्मी नहीं है। और अभी बाहर ज़ोरदार बारिश हो रही है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। आइए, बेटा मेरा बोर हो रहा है इसीलिए बेड पे सो रहा है। देखिए, बहुत तेज़ बारिश हो रही है, एकदम मौसम बहुत अच्छा है। ये सुबह का खाना बन रहा है। रोज़ की रूटीन एक्चुअली एक ही है हमारी, क्योंकि हम घर से बाहर जा नहीं सकते, बस अंदर ही रहेंगे। तो देखिए, बढ़िया से परांठे मैं बना रही हूँ और बीच में बच्चों से बातें भी कर रही हूँ।
ये अगले दिन का वीडियो है, इसमें मेरे हस्बैंड सब्जी काट रहे हैं। वो बहुत ही अच्छे कुक हैं और वो अपने लिए शिमला मिर्च, बैंगन बना रहे हैं। मैंने बच्चे ये सब नहीं खाते, मैंने उनके लिए दूसरी सब्ज़ी ऑलरेडी बना दी है। तो आइए मैं बताती हूँ कि वो अपनी सब्ज़ी कैसे बना रहे हैं। उन्होंने एक पैन में तेल डाला है और सारी सब्ज़ियाँ काट ली हैं और तेल में वो सीधे डाल दी है। कोई मसाला नहीं डाला है, कोई प्याज, लहसुन कुछ भी नहीं डाला है। और ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है और बनती भी झट से है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। देखिए, इसमें उन्होंने अभी एक चम्मच नमक डाला है और वो हल्दी डालेंगे। इसके अलावा इसमें कोई भी मसाला नहीं है, फिर भी ये सब्ज़ी जो है बहुत टेस्टी बनती है। अभी एक चम्मच वो हल्दी का डाल रहे हैं। हल्दी और नमक को इसमें मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर हम थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे। आप फ्लेम लो रखेंगे, लो फ्लेम पे ही इसे कुक करना है। देखिए इस तरह से, और इसका कलर भी कितना अच्छा लग रहा है। अब इसे हमने ढक दिया है। थोड़ी देर बाद इसमें टमाटर डाल के थोड़ा सा और कुक करेंगे। देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि हमारी जो बैंगन, शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर की सब्जी तैयार है। इस किचन में बर्तन धोने का कोई प्रबंध नहीं है, इसलिए मैं बर्तन बाहर खुले में धो रही हूँ। कोरोना महामारी का अभी तक कोई इलाज नहीं है। इसे फैलने से रोकने के लिए सरकार ने बहुत सारे नियम और गाइडलाइंस जारी की हैं। इस ब्लॉग के माध्यम से मैं यही संदेश देना चाहती हूँ कि यदि हम इन नियमों का अच्छी तरह से पालन करते हैं तो यह इस संकट की घड़ी में बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन होगी। आपको ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमेशा मुस्कुराते रहें और घर के अंदर रहें, सेफ़ रहें। बहुत ज़रूरी हो तभी बाहर जाएं और जब बाहर जाएं तो मास्क ज़रूर लगा के जाएं और सोशल डिस्टेंसिंग का भी पूरा ख्याल रखें।